जो गुजर गया उसका गम नहीं, जो आने वाला है उसके प्रति आशनका नहीं, ये जीना सही जीना है, और जिसे इस तरीके से जीना आता है, वो हमेशा जिन्दगी का आनन्द ले पाता है, और ऐसा आनन्द हमेशा बच्चे लेते हैं, क्योंकि बच्चे हमेशा मासूम होते है उन्हें फिक्र नहीं रहती चिंता नहीं रहती तो हर चीज का वो खुशी से स्वागत करते है हम लोग भी इसी तरह जिन्दगी को जिए तो जिन्दगी का मज़ा और बढ़ सकता है और इसलिए अपने शायरी अंदाज में गुलजार जी कहते है मैं तो चाहता हूँ हमेशा मासूम बने रहना ये जो जिन्दगी है न हमें समझदार बना ही देती है तो हमें उसके फिक्र रखने की जरूरत नहीं है सिर्फ मासूमियत से जीना सिखो जिन्दगी अपने आप गुलजार हो जाती है आईए इसे अंदाज का शायरी अंदाज का नजराना आपके सामने पेश कर रहे है शर्मिष्ठा जी और प्रशान जी ड्वेल द्वारा आति जाएं रेना दिली होई तकियोंे लाए भुशाई रहो जी टी लाविशाई रहो जी पिलंगी तकियोंे दिले हाती जाएं रहो जी फिलंगी का शी आतियोंे दाख बुचाई रेदा दिखिना दिखाई रेदा देते हुई बर्तियों कोई दाहराएं भुले हुए राम से कोई तो बुलाएं चाई भुले हुए रेदा दिखिनर देखिन देखिने रेदा जारी हूं अधियों में रात में आई रहना दीपिनांद आई रहना युग आते हैं अब युग जाएं चोट चोट यादों ते कोड नहीं जाएं जोटे से खाली लागे लागे खाली रखियां युथी हुई अधियों नाख मन आई रहना दीपिनांद आई रहना युग ऑन आई रहना